So hello everyone, बहुत सारे बच्चों के जो बच्चे यहाँ यानी कि ऑफलाइन में पढ़ रहे हैं चाहे ऑनलाइन में पढ़ रहे हैं, राइट है ना, कि सर इस बार 2023 का CSAT का पेपर बहुत ही टफ रहा था, राइट है ना, और 22 और 23 का दोनों का। तो सर अब किस तरीके से हमारी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, क्योंकि सर लास्ट टाइम तो मैंने दो महीने तीन मंथ मैंने टाइम दिया था, two three months, but still मैं क्वालिफाई नहीं कर सका, और जिसकी वजह से मैं अभी भी मैं मैं भी अभी यहीं पे हूँ, रहा वही मेरा लेवल भी अभी वहीं पे है। तो मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहली बात मैं आपको इस वीडियो में, इस सेशन में मैं आपको एक पॉइंट क्लियर कर दूं कि यहाँ जो मैं आपको स्ट्रैटेजी की जो बात करूँगा वो दिसंबर मंथ की होगी, जनवरी की होगी, फरवरी की होगी और वो मार्च की होगी, राइट है ना, और ये आपका सेपरेट होगा, राइट। उसके बाद टॉपिक वाइज भी मैं डिस्कस करूँगा, टेस्ट वाइज भी एंड सेक्शन वाइज भी, किस तरीके से आपको क्या चीज़ें करनी चाहिए। अगर आपने अभी भी नहीं, अभी तक अगर आपने नहीं कुछ पढ़ाई किया है, राइट है ना, तो मैं ये कहूँगा कि ये अगर आपने अभी भी अगर ये चार मंथ अभी आप देख रहे हो तो ये चार मंथ यानी तो जनवरी फरवरी मार्च एक अप्रैल कर सकते हो, चार month topic wise, test wise, section wise with the time, right है ना, विथ टाइम, राइट, टाइम कितना टाइम आप पर डे दे सकते हो, पर डे आप दे सकते हो, ताकि आप इस एग्जाम को बहुत इजी तरीके से क्वालिफाई कर सकते हो। मैं एक बात और इम्पोर्टेंस बताऊं पहले CSAT का, कि अगर आपने CSAT को नहीं क्वालिफाई किया तो आप मान लो कि जीएस में आपके कितने भी अच्छे मार्क्स होंगे, आपका सपना आईएएस बनने से आप दूर रह जाओगे। इसलिए इस पेपर को आप हल्के ना लें। इवन जो बच्चे आईआईटी बैकग्राउंड से हैं वो भी इस पेपर में पिछली बार डिसक्वालीफाई हुए हैं, राइट है ना, क्वालिफाई नहीं कर सके। तो आपको इस पेपर को हल्के बिल्कुल भी नहीं लेना है, राइट। ऑलरेडी जो बच्चे मुझे इस चैनल पर देख रहे होंगे, आप इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, राइट है ना, क्योंकि इस चैनल पर मैंने बहुत सारे CSAT को लेकर करीब में हंड्रेड प्लस, हंड्रेड प्लस टॉपिक्स मैं आपको फ्री में मैं आपको वीडियो में पढ़ा चुका बना चुका हूँ मैं इस चैनल पे, तो आप देख सकते हैं। उससे पहले मैं सेशंस की शुरुआत करने से पहले, this session is going to presented by me and most of the students who call me SSM sir, I right, pass out from IIT Delhi, most experience faculty of offline, चाहे यहाँ पे बहुत सारे ऐसे कोचिंग सेंटर्स में पढ़ा चुका हूँ, ऑनलाइन में भी, राइट, आपने मुझे बहुत सारी जगह ऑनलाइन और ऑफलाइन आपने देखा भी होगा। एक हज़ार से अधिक बच्चे सेलेक्ट हो चुके हैं from the mentorship program, right है ना, I am the strategy maker. अगर आपको भी कभी कुछ दिक्कत हो तो definitely you can tell me, right, I will help you, right. This is my personal WhatsApp number, you can only simply message, right, with your name, with your educational background and your medium, right. अगर आप बहुत ज़्यादा सीरियस हैं तो।
एक पॉइंट मैं क्लियर करना चाहता हूँ सबसे पहले, राइट। थोड़ा सा मैं टॉपिक वाइज पे जाने से पहले मैं कुछ आपको सिलेबस का कुछ पॉइंट्स मैं यहाँ पे आपको शो कर रहा हूँ, सो that कि आप इसको बड़े ही आसान तरीके से आप इस पॉइंट्स को आप अच्छे तरीके से आप समझ सकते हो, राइट है ना, कि किस सेगमेंट पे हमें ज़्यादा टाइम देना है, राइट है ना। तो आई होप मुझे लग रहा है कि शायद ये पॉइंट आपको क्लियर होगा, समझ में आ रही होगी, राइट है ना। One second one second one second, कहाँ गया जी? uh, मैंने कल सिलेबस तो निकाला था, राइट। CSAT, यानी तो आप इसी चैनल पे, इसी चैनल पे जो है ना आप सिलेबस भी आप देख सकते हैं, इसी चैनल पे जो है आप मेरा सिलेबस आप देख सकते हो। ये मेरा चैनल, आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हो, ठीक है। देखो आप यहाँ पे देखो, पहले पहली बात मैं इंपॉर्टेंस में पहली पॉइंट में आपको इंपॉर्टेंस बता दूँ। फर्स्ट पॉइंट मैं आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पे, राइट है ना। थोड़ी देर के लिए रुक जाओ, थोड़ी देर के लिए, ताकि आपको ईजिली समझ में आ जाए, राइट है ना। आ, मैं थोड़ा सा आपको समझा, उसके बाद मैं ये बताऊंगा कैसे करना है। देखो, एक तो है आपका मैथ्स, एक आपको है रीजनिंग, ठीक है, एक है आपका कॉम्प्रीहेंशन जिसको हम आरसी भी कहते हैं, ठीक है, मैथ रीजनिंग कॉम्प्रीहेंशन। मेरे प्यारे बच्चे, आपको पता है कि मैथ्स और रीजनिंग से, मैथ्स और रीजनिंग से आपके पास 50 प्लस क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आएंगे, और कॉम्प्रीहेंशन से आपके एग्जाम में 20 टू 25 क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आएंगे। मैथ्स, एक पॉइंट ध्यान से समझिए, राइट, ध्यान से समझिए। अगर मैं आपको कॉम्प्रीहेंशन में बताऊं, राइट, आप चाहे कितने भी क्वेश्चंस को आप सॉल्व करोगे, right, you will not sure, you will not sure particular in this, और anyone can solve, anyone can solve comprehension, कोई भी कॉम्प्रीहेंशन सॉल्व कर सकता है, बट, बट यहां पे anyone can, can solve, but यहां पे not solve by anyone, यहां कोई भी नहीं इस पेपर को सॉल्व कर सकता है, anyone, right, without study, without study of the topic, but anyone can solve without study. यहां पे कोई भी सॉल्व कर सकता है, यहां पे कोई सॉल्व बिना पढ़े नहीं सॉल्व कर सकता है।
यानी कि यहाँ पर आपको स्टडी करना कंपलसरी है, कंपलसरी है, राइट। बट यहाँ पे कोई कंपलसरी है, नॉट कंपलसरी। बोलो यस या नो, यस या नो, नॉट कंपलसरी कॉम्प्रिहेंशन में कि सबको पता है कैसे सॉल्व करना, वहाँ पे कुछ थोड़ी ना दिमाग लगाना है, बस वहाँ पे कॉमन सेंस लगाना है। बोलो हाँ या ना। वो अलग बात है कि यूपीएससी की क्या थॉट प्रोसेस है, क्या अंडरस्टैंडिंग है, राइट। वो अलग बात है कि मैं जानता हूँ ऑफलाइन के क्लास में बच्चों को टोटल 20 से लेकर के 25 या 30 क्लासेस दी जाती है, जिसमें 10 से 12 क्लास आपका कॉम्प्रिहेंशन का, बाकी क्लास मैथ्स रीजनिंग का आपको सीधा ऐसे पढ़ा दिया जाता है और, और आपको उसके बदले आपको एक नोट्स दे दिया जाता है कि भाई हाँ भाई ये लो नोट्स, राइट, ये लो नोट्स, यस या नो, राइट। तो ऐसा नहीं, अगर आपको CSAT के पेपर को क्वालिफाई करना है तो सबसे ज़्यादा वेटेज मैथ्स और रीजनिंग का है, सबसे ज़्यादा वेटेज मैथ्स और रीजनिंग का, इसलिए सबसे ज़्यादा एनर्जी टाइम आपको यहाँ देना है ताकि यही चीज़ आपको बूस्ट करेगा। यहाँ नहीं भी अगर कॉम्प्रिहेंशन सॉल्व करोगे, नहीं भी कॉम्प्रिहेंशन अगर मैं आपको पढ़ाऊँ या नहीं किसी से पढ़ोगे, तब भी आप 10 क्वेश्चंस बड़े ईजिली आप सॉल्व कर सकते हो, ईजिली सॉल्व कर सकते हो। मुझे ज़्यादा कुछ नहीं, मुझे आप केवल 5 टू 6 क्वेश्चन दे दो सॉल्व करने के लिए। सो 5 टू 6 क्वेश्चन आप सही सही करके मुझे दे दो, राइट। लेकिन यहाँ पे बिना पढ़े आप टच नहीं कर सकते हो। अलग बात है कि एक आध क्वेश्चन अगर कोडिंग डिकोडिंग का आ गया तो यू कैन, राइट। तो मेरे प्यारे बच्चे, टोटल अगर मैं इसका आपको, अगर मैं आपको ये पॉइंट बताऊं, राइट है ना, तो भाई 80 क्वेश्चंस में से 80 क्वेश्चंस में से आपके 28 क्वेश्चंस राइट होना चाहिए। 28 क्वेश्चंस भी बच्चे से राइट नहीं हो पाते, तभी तो यूपीएससी को पता है। इससे अच्छा मैं चाहता हूँ कंपलसरी पेपर को हटा करके कट ऑफ डिसाइड कर दे, राइट है ना। सॉरी, क्वालिफाइंग को जो एक जो उन्होंने जो फिक्स जो किया हुआ है, राइट, 33.33%, इसलिए पेपर का लेवल डे टू डे बढ़ता जा रहा है, राइट। हर एक year by year after year, year after year, year after the level of the paper is increasing, right, level up, right. तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको ध्यान देना पड़ेगा, इसी चीज़ों को आपको, आपको पूरा का पूरा एफर्ट, एनर्जी, टाइम यहाँ बूस्ट करना है, so that you will be sure. आप यहाँ पे श्योर होंगे, आप यहाँ पे श्योर, यहाँ पे श्योर नहीं है बट यहाँ पे आप श्योर हो जाएंगे, यार अगर मैंने परमुटेशन कॉम्बिनेशंस का ये क्वेश्चन सॉल्व किया, मेरा आंसर आया तो आया, मैं कॉन्फिडेंट हूँ। रीजनिंग में किया ब्लड रिलेशन का तो मैं कॉन्फिडेंट हूँ। मेरी बात समझ में आ रही है? तो मेरे प्यारे बच्चों, ये आपका कुछ मैं आपको एक एफर्ट करने के लिए कह रहा हूँ कि आप मैथ्स रीजनिंग का देखिए, नहीं पैसे हैं तो आप फ्री में, फ्री में आप मेरे इस चैनल पे आप देख सकते हैं, राइट है ना। तो देखो, सबसे पहली बात मैं आपको दिसंबर के लिए आपको आ, कुछ पॉइंट्स मैं आपको शो कर रहा हूँ, राइट है ना, ताकि इस पर्सपेक्टिव से, राइट है ना, आप दिसंबर में टच कर सकते हैं। देखो, मेरे अकॉर्डिंग अगर आप अभी भी प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर रहे हैं तो सबसे फर्स्ट पॉइंट, सबसे पहली चीज़, राइट है ना, क्वेश्चंस पेपर का लेवल आप क्या करिए, Permutation, right, permutation and combination and probability, probability. इस 15 डेज में आप इस टॉपिक को आप अच्छे तरीके से कर लीजिए, राइट, राइट है ना, राइट। अगर मैं आपको इसके लिए मैं आपको अगर मैं टाइम बताऊं, टाइम बताऊं तो daily, daily 2 hours permutation combination and probability, इस दो टॉपिक को अच्छे से कर लीजिए। क्यों? क्योंकि अगर मैं बात बताऊं, इस बार देखा होगा आपने प्रोटेस्ट भी हुआ था 2023 में जो पेपर्स आए थे, ये एक हिंट है। आप देखो ना इस चैनल पे, मेरे ही चैनल पे आप देखो PLAYLIST में जा करके आपको बहुत ईजिली आएगा। बिल्कुल फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कीजिए, पेपर की लेवल क्या है आप उसको डिसाइड कीजिए। जब आप जनवरी में आएंगे, राइट, जनवरी में जब आप आओगे तो यहाँ पर आप number system, blood relation, number system, blood relation और ये क्या कहते हैं क्लॉक एंड कैलेंडर, इन चार टॉपिक्स को, राइट है ना, यहाँ पे आप अपना टाइम फिक्स कर दीजिए, आप फिक्स कर दीजिए 22 days, right, daily, daily 2.5 hours. भाई CSAT को हल्के नहीं लेना है, CSAT को हल्के नहीं लेना है। ये तो भाई मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बता रहा हूँ, आप चाहो तो इसमें आगे पीछे भी किसी भी टॉपिक को आप अपने अकॉर्डिंगली आप कर सकते हो, राइट, हाँ कर सकते हो। ये देखो, फिर उसके बाद में अगर मैं इसमें आऊँ, देखो मैंने आपको, आ, मैंने आपको यहाँ पे, मैंने आपको यहाँ पे ब्लॉक 2 वाले पॉइंट्स कंप्लीट करा दिया, राइट है ना। ब्लॉक 1 में नंबर सिस्टम करोगे तो S C F L C M भी कर लोगे, ठीक है, राइट है ना। फिर रही बात आपका percentage, profit and loss, time and work, time speed and distance, relation proportion, mixture alligation, coding decoding, ये मैं इसमें आपको बता देता हूँ, राइट। एक सेकेंड, देखो ये पॉइंट हो गया, राइट। जब आप आगे आओगे, जब आप आगे आओगे, राइट है ना, तो यहाँ पे आप करोगे percentage, percentage, profit loss, right, profit loss करोगे तो यहाँ पे डिस्काउंट भी करोगे और आप इंटरेस्ट भी करोगे, राइट है ना, और आप यहाँ पे सिलोगिज्म भी करोगे। यहाँ पे आप टाइम दोगे 22 days, daily 3 hours, daily 3 hours. अब धीरे धीरे क्योंकि आपका टाइम जो है ना बढ़ता जाएगा, टाइम जो है ना बढ़ता जाएगा। फिर जब आप मार्च में आओगे, देखो मार्च में आओगे तो यहाँ पे होगा आपका सिलोगिज्म, direction, puzzle, ranking, ranking, right, ranking, और उसके बाद हो गया आपका क्या कहते हैं, कौन सा टॉपिक है, और time and work, time and work, work and wager and pipe and cistern. यहाँ पे आपका डेली होगा चार घंटे, चार घंटे। बात समझे, ये मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको मैं अभी यहाँ पे दे रहा हूँ, ये मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स दे रहा हूँ। जब आप अप्रैल में आओगे, average, cube and cuboid, dice, time, speed and distance, ratio and proportion, mixture and alligation, right, average लिख दिया यहाँ पे, राइट है ना। और आ, क्या कहते हैं, sorry, coding decoding, coding decoding, यहाँ पे आपका डेली जो टाइम टेबल हो जाएगा वो आपका हो जाएगा four point five hours, five hours plus ये आपने राइट डाउन कर लिया। इसके अलावा extra, extra every Sunday, Sunday section wise test, every Sunday. इसको पहले नोट डाउन करो आप सभी लोग, इसको नोट डाउन करो। किसी को एक बच्चा, कोई बच्चा मुझे इसकी फ़ोटो खींच के मेरे व्हाट्सएप पे शेयर कर दीजिएगा, राइट है ना, eight two eight five seven two seven nine six one, इसको आप व्हाट्सएप पे शेयर कर दीजिएगा, राइट है ना। हाँ, paid course भी है, paid course भी है, इसी व्हाट्सएप पे क्वेरी करके ले सकते हो paid course, राइट है, हमारा कोई दिक्कत नहीं है, राइट है ना, ले सकते हो। नहीं, किसी भी कोचिंग में एडमिशन लेने से पहले मुझसे पहले कंफर्म कर लेना इस पर, ठीक है। मेरा paid course मेरा ऐप है, खुद का भी मेरा website भी है, राइट, ऑलरेडी बच्चे ले रखे हैं, ठीक है। जो CSAT की वजह से ही रह रहे हैं वो बच्चे जरूर कंसल्ट कर सकते हैं, right, with the proofs, right है ना। I will definitely give you personal time, right है ना। आपने नोट डाउन कर लिया। अब देखो मैं आगे चलता हूँ। अब देखो, अगर मैं ये तो मैंने आपको टॉपिक, टॉपिक वाइज टेस्ट जो है ना वो आप टॉपिक वाइज टेस्ट जो है ये आपका जनवरी दे सकते हो और फरवरी दे सकते हो और दिसंबर, नहीं नहीं sorry sorry sorry, topic wise test जो है ना अगर आपने कर लिया है तो आप दिसंबर दो और जनवरी दो। देखो topic wise, right, section wise test, ये सेक्शन वाइज टेस्ट जो है ये आपको एवरी संडे देना है, एवरी संडे आपको सेक्शन वाइज देना है, जितना भी सेक्शन बताया था, राइट। इसमें जो वर्क वीक होता है आप उस पर थोड़ा ध्यान दो, राइट, उस पर ध्यान दो, प्रैक्टिस उस पर ध्यान दो, उस पर ध्यान दो। देखो प्रैक्टिस क्वेश्चन पेपर तो करोगे ही, साथ में पी वाई क्यू जरूर करना, पी वाई क्यू करना। विश्वास ना हो तो आप इसी वाले यूट्यूब चैनल पर देख करके आप प्रैक्टिस कर सकते हो, यूट्यूब चैनल को देख लो, राइट है ना। आप Telegram चैनल को देख लीजिए, राइट है ना। आप यूट्यूब चैनल को देख लीजिए, आप Telegram चैनल को देख लीजिए, राइट है ना। आप यूट्यूब चैनल को देख लीजिए, राइट है ना। आप मेरे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, CSAT By Sanjay Kumar Shah, around twenty thousand के आसपास होंगे। Sanjay Kumar Shah, S H H, right. आप इसको यूट्यूब पे भी कम्युनिटी पोस्ट में आते हैं, राइट है ना। व्हाट्सअप चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, इसका सारा लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिख जाएगा। संडे को, राइट है ना, संडे को, राइट है ना, संडे को दो। अच्छा, ये संडे को कब तक दोगे? संडे को कब तक दोगे जिसकी तैयारी हो चुकी है? दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च, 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 मार्च। और ये जो है आपका फुल टेस्ट जो है, फुल टेस्ट जो है वो आप अप्रैल में दोगे और ये आप मई में दोगे, राइट है ना। आफ्टर थ्री डेज, हर एक थ्री डेज पे, हर एक थ्री थ्री डेज पे आप फुल टेस्ट दोगे, राइट, फुल टेस्ट दोगे हर एक थ्री डेज पे। आप इसको अच्छे तरीके से कीजिए। This is the actual power of learning. अरे आप में है मेहनत करने का हुनर तो ज़रूर बन सकते हो यूपीएससी टॉपर, ये ध्यान रखिएगा, राइट। भाई देखो, जिसको नहीं आ रही है समझ में, आपको अपने थॉट प्रोसेस पे वर्क करना पड़ेगा, थॉट प्रोसेस पर, राइट। इसका मतलब है आपका थॉट प्रोसेस की अगर बात करें तो ब्रेन लेवल, राइट है ना, ब्रेन लेवल जिसको हम थिंकिंग लेवल कहते हैं, जिसको अपन थिंकिंग लेवल कहते हैं, उस थिंकिंग लेवल को डेवलप करना पड़ेगा। मैं आपसे कह तो रहा हूँ, जो जो मैंने टॉपिक्स आपको बताया है, जो जो मैंने आपको ये टॉपिक्स, इन टॉपिक्स भाई Sanjay Kumar Shah इसी चैनल पे आप देखो ना एक बार, आपको खुद रियलाइज हो जाएगा कि यूपीएससी क्या पर मार्केट में कोई ऐसा कुछ पढ़ा ही नहीं रहा है, राइट है ना, पता ही नहीं क्या है, नहीं दे रहे, राइट है ना। नए नए लोग आ गए हैं आजकल इस फील्ड में पढ़ाने के लिए, राइट है ना, नहीं कहीं कुछ हो पा रहा है तो भाई कहीं से कुछ भी पढ़, मेरे खुद के दस से बारह स्टूडेंट को मैं जानता हूँ जो ऑफलाइन और ऑनलाइन पढ़ा रहे हैं, मेरे खुद के। तो मैं ये नहीं कहूँगा कि भाई नहीं पढ़ाओ, पढ़ाओ अच्छी बात है, लेकिन देखो अगर मैं मान के चलूँ, अगर मान के चलूँ मैं मृणाल सर की बात करूँ तो मृणाल सर तो मृणाल सर है नहीं यार, क्यों इकोनॉमिक्स में बेस्ट है। मेरी बात को समझ में आ रही कि नहीं आ रही, राइट है ना। तो इस सब पॉइंट्स को आप समझिए अच्छे से। अगर कोई टीचर काफ़ी टाइम से टाइम दिया है इस फील्ड को, जैसे मान लो हिंदी साहित्य के बेस्ट टीचर कौन है, विकास दिव्यकीर्ति सर, तो विकास दिव्यकीर्ति सर हैं तो हैं। अब बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही, राइट है ना। जो अपने सब्जेक्ट में एक्सपर्ट हैं, एथिक्स के बेस्ट टीचर कौन से हैं, अंसारी सर हैं, राइट है ना। तो जो हैं वो हैं, जिन्होंने टाइम दिया इस इंडस्ट्री को तो टाइम दिया है, क्योंकि because of the subject of mastery, right है ना। इसलिए आपको इस लेवल पे वर्क करना पड़ेगा, राइट है ना। इसी तरीके से आप कीजिए, अरे कैसा भी दिक्कत हो आप मेरे साथ, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर, मुझे मैसेज कर देना, राइट है ना। अगर आपका एज कुछ ज़्यादा हो रहा है, ये नहीं कि अभी सर मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट है सर, मैं बीए कर रहा हूँ, मैं कॉलेज में हूँ, ऐसा नहीं, नहीं भाई, ऐसे नहीं भाई। अगर आपने दिया है, अगर आपको दिक्कत है, राइट है ना, बात करने का, अगर कुछ पूछने का टाइम रहता तो आप टाइम ले लिया करो, ये व्हाट्सअप नंबर है, राइट है ना। नेम, एजुकेशन बैकग्राउंड, मीडियम के साथ आप पूछ लिया करो, ठीक है। नंबर पहले सेव कर लो, उसके बाद व्हाट्सअप पर मैसेज कर दो, ताकि आपको भी स्टेटस वगैरह कुछ चीज़ें आपको विजिबल हो सके।
लेकिन CSAT को हल्के मत लीजिए। अगर कोई भी कह रहा है दो महीने पहले हो जाएगा तो नहीं, हाँ दो महीने पहले हो सकता था कोविड से पहले। कोविड के बाद भाई इंडिया में ऐसा सोचो ना कि इतना जॉब लेस हो गया ना, ये इतना जॉब लेस हो गया कोविड के बाद कि बहुत सारे बच्चे यूपीएससी के फील्ड में आ गए। तो सीधी सी बात है यूपीएससी को अपना लेवल बढ़ाना पड़ा और ये लेवल अपना बढ़ाएगी भी बढ़ाएगी। यूपीएससी जो है अपना लेवल, ये देखो ये परमुटेशन कॉम्बिनेशन देखो किस किस टाइप के क्वेश्चंस मैं कराता हूँ क्लास, ये तो ऐसे इस क्लास में आ गया, राइट है ना। तो भाई सीधी सी बात है उनको जो है ना अपना लेवल जो है ना उनको तो बढ़ाना ही पड़ेगी, उन्हें अपना लेवल तो बढ़ाना ही पड़ेगा और बढ़ाना भी उनका जायज़ है, राइट है ना। तो पढ़ना पड़ेगा भैया, पूरी दुनिया पढ़ रही है। अब राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, जो पढ़ेगा वो राजा बनेगा, जो मेहनत करेगा राजा बनेगा। उसमें भी रिवीजन करना पड़ेगा। ये मत सोचो आपको समझ में नहीं आ रहा है, नहीं समझ में आ रहा है तो बेसिक से पढ़ो और अच्छे तरीके से उस पर ज़्यादा टाइम दो, होगा जरूर होगा। फर घबराइए नहीं, फड़फड़ाइए नहीं मेरे बच्चे, कूल रहो, जरूर होगा आपका, आपका जरूर। आप फील्ड को छोड़ के मत भागो, राइट, क्योंकि छोड़ के तो 95% बच्चे भाग रहे हैं, नहीं हो रहा एक बार में भाग जा रहा है, लेकिन जो लगा रहा लगा रहा लगा रहा, आ, मैं यहीं की बात बता रहा हूँ, आ, मेरे को नाम नहीं याद आ रहा है आ, अच्छे से, हाँ हरकीरत सिंह है, राइट है ना, हरकीरत सिंह है, राइट है ना, आ, आपका हरकीरत है, मैं यहाँ पे इस साइड इस साइड बताता हूँ अच्छे से, राइट है ना, अच्छे से बताता हूँ, राइट है ना, राइट है ना। देखो देखो ये हरकीरत सिंह है, हरकीरत सिंह है, ऑल इंडिया रैंक टेन लेके आए, राइट है ना। मैं इनके बारे में बताता हूँ आपको, राइट है ना। भाई इनको ऑल इंडिया रैंक टेन लाने के लिए इनको पंद्रह साल लग गए, फिफ्टीन ईयर्स लग गए, लेकिन इन्होंने छोड़ा नहीं, छोड़ा नहीं। किरोड़ीमल कॉलेज से हिस्ट्री ऑनर्स से पास आउट है, दस साल लग गए, बट इन्होंने छोड़ा नहीं। नहीं मैं लगा रहूंगा, करूंगा करूंगा, कुछ भी हो जाएगा, कभी CSAT से, कभी इससे, कभी उससे, लेकिन छोड़ा नहीं। बोला सर नहीं करके रहूंगा तो करके रहूंगा। और आज Harkirat Singh all India rank ten लेके आए हैं, राइट है ना। तो मैं तो कहूँगा ऐसे ऐसे एस्पायरेंट से, ऐसे ऐसे टॉपर से आपको सीख लेना चाहिए। कोई भी झूठ नहीं, बिल्कुल सच्चाई, जैसा है वैसा। ऐसा नहीं है कि इन्होंने कभी कहीं कोई टेस्ट सीरीज ज्वाइन किया, कहीं कुछ नहीं <laughs> ना कोई मॉक टेस्ट तक नहीं दिया, लेकिन अपने ऊपर वर्क करता गया करता गया, फाइनली ऑल इंडिया रैंक टेन। इसलिए मैं कह रहा हूँ आप छोड़ो मत। जिस दिन आपका थॉट प्रोसेस लेवल, ब्रेन का लेवल उस लेवल पर पहुंच जाएगा, उसी दिन आपका सिलेक्शन हो जाएगा। चाहे तुम कहीं कोचिंग ले लो, कोचिंग वाले तो भाई वो ऐसे ही लेवल से पढ़ा देते हैं, किसी को पता ही नहीं चलता है क्या है नहीं है, राइट। आजकल टीचर लोग भी पढ़ा रहे हैं, वो अपने ऊपर खुद को नहीं वर्क कर रहे हैं। खुद को वर्क करने का मतलब पढ़ना चाहिए, पढ़ना पड़ेगा, उसको रिसर्च करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, राइट। बाकी बकैती करने तो सब लोग यूट्यूब पे आ जाते हैं, आपने देखा ही होगा बहुत सारी चीज़ें। फालतू की बातें अगर मैं करूं तो मेरा भी वीडियो बहुत मिलियन में भी हो जाएगा, लोगों को आता भी है और जाता भी है, राइट है ना। तो इस पॉइंट्स को थोड़ा सा दिमाग में रखो, ध्यान में रखो, राइट है ना। फिर भी कोई दिक्कत हो मुझे बताना, मैं आपके लिए ज़रूर हेल्प कर दूंगा मेरे प्यारे बच्चे, घबराइए नहीं, राइट है ना। मैंने कहा डेली आप इस, इस तरीके से टाइम दो, अपना टाइम टेबल सेट करो, कोई भी टाइम फिक्स कर दो, राइट है ना, अच्छे तरीके से। अगर नहीं, मैं आपको बात और बताता हूँ, देखो नहीं तो रात को इस चैनल पर टेन पी एम में डेली मैं यूट्यूब पर मैं फ्री में क्लास देता हूँ, फ्री में क्लास। आप रात को आकर के देखो, जिसकी कोर्स हो गए कंप्लीट वो, वो आप फ्री में आकर प्रैक्टिस भी कर सकता है। टेन पी एम आप Telegram लिंक को तो मैं कहूँगा अभी ही ज्वाइन कर लो, CSAT by sanjay kumar shah, CSAT by Sanjay, आप सर्च करके आप ज्वाइन कर लीजिए अभी, राइट, आप ज्वाइन कर लीजिए। एक और Telegram है CSAT स्पेस पोर्टल, जहाँ पे क्वेश्चंस आते हैं प्रैक्टिस करने के लिए, राइट है ना, राइट है ना, आराम से करो, राइट है ना। अगर कोई बच्चा किसी कोचिंग सेंटर्स में है, राजेंद्र नगर या करोला कहीं भी किसी में पढ़ रहे हो, तो मुझे आप अपना आईडी कार्ड दिखा करके मुझसे आप बात कर सकते हो, राइट है ना, कि सर अगर मुझे कोई इशू, मैं डेफिनेटली आपको हेल्प करूंगा, कोई बात नहीं, टेंशन मत लो बस, लेकिन पढ़ो, मेहनत करो अच्छे तरीके से, ठीक है। कोई भी दिक्कत हो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, राइट है ना। अगर आप किसी ऑफलाइन कोचिंग इंस्टीट्यूट के साथ जुड़े हैं, किसी के साथ ऑनलाइन कोई फ्रेंड सर्कल में है, तो उनको ज़रूर ये लिंक ज़रूर आप शेयर कीजिएगा, राइट है ना। बाकी if you have any query regarding this you can please connect with me, right है ना, definitely I will help you, ठीक है। चलो thank you, God bless you, take care. मेहनत कीजिए, अलग के पढ़िए, अच्छे से करिए। इस चैनल पे जो भी कुछ कुछ क्लासेस हैं मैंने दिया, लगभग मैंने सारे टॉपिक्स का कराया है, आप उसको एक दो बार देखो, आप अपने लेवल को डिफाइन करो। अगर आप चाहे अगर आप कॉलेज गोइंग स्टूडेंट हो या चाहे वर्किंग प्रोफेशनल हो या चाहे हाउस वाइफ हो, फिर भी सपना आता है, ख्याल आता है, यार मुझे आईएएस बनना है, मुझे आईपीएस बनना है, कुछ तो करना चाहता हूं घर में। तो भाई साहब ऐसे ही तुम्हारे अंदर ख्याल नहीं आ रहा है, वो वाकई में ख्याल इसलिए आ रहा है कि भगवान की ऐसी सोच है, प्रवृत्ति, आपका दिमाग का वो लेवल कह रहा है कि मैं मेहनत करूंगा तो मैं बनूंगा। मेहनत करो बनोगे, लेकिन छोड़ना, इस फील्ड को छोड़ के मत भागना, लगे रहना लगे रहना लगे रहना। देखा ना भारत ऑस्ट्रेलिया का मैच था, राइट है ना, ऑस्ट्रेलिया कितनी बार हारी, कितनी बार हारी, लेकिन फाइनल में भारत को पटक दी, वर्ल्ड कप तो लेके आए ना। तो वही Harkirat Singh all India rank ten की बात कह रहा हूँ, राइट, लास्ट अटेम्प्ट में ऑल इंडिया रैंक टेन लेकर के आए। पंद्रह साल लगे उनको इस एग्जाम को, कॉलेज के टाइम से तैयारी करता था। तो ये मत सोचो कि मेरे पास टाइम नहीं है, अरे तुम कैसे नहीं टाइम है, मैं बताऊंगा ना कैसे टाइम का मैनेज करना है, ठीक है। चलो खैर मेरे को भी लेट हो रहा है, मुझे भी कहीं बाहर जाना है, ठीक है। Thank you, bye bye, take care. Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और Telegram लिंक को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। चलो थैंक यू। हाँ, किसी भी पेड कोर्सेज के लिए भी इंक्वायरी कर सकते हो, बट आप फ्री कोर्स देखोगे तो ज़्यादा बेनिफिट होगा आपको यूट्यूब पे भी।